आप देख रहे हैं iPhone 7 का रिव्यू और इसके पहले कि मैं रिव्यू की शुरुआत करूं, आपको बता देना चाहता हूं कि iPhone 8 India में लॉन्च हो चुका है, जिसके कारण iPhone 7 की जो कीमत है वो काफ़ी हद तक कम हो गई है। ये हैंडसेट आप खरीद सकते हैं तकरीबन 38,999 रुपये के आसपास। इसके अलावा Airtel ने एक अनोखा स्कीम भी लॉन्च किया है, जिसके तहत आप 7,777 रुपये का डाउन पेमेंट कर सकते हैं, आपको ये iPhone 7 मिल जाएगा। लेकिन इसके बाद आपको 2 साल तक हर महीने 2,499 रुपये का भुगतान करना पड़ेगा। और ये जो 2,499 रुपये का जो मंथली पेमेंट है, इसमें iPhone 7 का कॉस्ट भी निकल जाएगा और साथ में आपको 30 GB का डेटा भी मिलता है हर महीने और अनलिमिटेड कॉलिंग भी मिलता है। वैसे लॉन्ग रन में ये सौदा काफ़ी महंगा पड़ जाता है, लेकिन आपको तुरंत सस्ते में आईफोन मिल जाता है, तो बेहतर होगा कि आप आईफोन डायरेक्टली खरीदिए। चलिए रिव्यू की शुरुआत करते हैं। इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि ये हैंडसेट का परफॉर्मेंस कैसा है, इसकी camera quality कैसी है, हीटअप होता है या नहीं और इसकी battery life कैसी है। देखते रहिए। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं गोगी और ये है iPhone 7 का बॉक्स पैक। ये हैंडसेट मुझे पड़ा तकरीबन 38,999 रुपये में। बॉक्स के ऊपर स्पेसिफिकेशंस क्लियरली मेंशन किया हुआ है। ये आता है 32 GB internal storage space के साथ में। बॉक्स के अंदर आपको मिलेगा ये iPhone 7। ये बॉक्स पैक मैंने पहले ही खोल दिया था, तो हो सकता है जो कंटेंट्स है वो थोड़ा बहुत ऊपर नीचे हो, लेकिन ये सारी चीज़ें आपको मिलेंगी बॉक्स के अंदर। ये है iPhone 7 और इसके पीछे देख सकते हैं Apple का लोगो भी है। देखते हैं बॉक्स के अंदर और क्या क्या मिलता है। ये जो iPhone है ये Apple ने डिज़ाइन किया हुआ है। आपको कुछ Apple के स्टिकर्स मिलते हैं और ये कार्ड भी मिलता है। इसमें यूज़र मैनुअल और वारंटी कार्ड भी है। आपको सिम ट्रे इजेक्टर पिन भी मिलता है और बॉक्स के अंदर ये और सामग्री है। यहाँ पर आप देख सकते हैं ये प्रीमियम क्वालिटी का ईयरफोन है और उसके नीचे यहाँ पर आपको एक केबल मिलता है। ये है lightning to 3.5 mm audio jack, मतलब कि ये जो iPhone है इसमें 3.5 mm ऑडियो जैक नहीं है, तो आपको इस केबल का इस्तेमाल करना पड़ेगा अगर आपको ऑडियो सुनना है तो। आपको ये डेटा केबल भी मिलता है, ये भी लाइटनिंग केबल है। iPhone जो है ये अलग किस्म के पोर्ट का इस्तेमाल करता है जिसे कहते हैं लाइटनिंग पोर्ट, तभी तो एंड्रॉयड और Apple की जमती नहीं है। और ये है अंतिम कंटेंट, ये है ट्रैवल चार्जर। Apple कंपनी जो है इन्होंने खुद ही हैंडसेट भी डिज़ाइन किया हुआ है, हार्डवेयर भी उनका खुद का है और सॉफ्टवेयर भी उनका खुद का है। तो तकरीबन सारी की सारी चीज़ें उन्होंने खुद ही बनाई हुई है। ये है iPhone 7। अगर बिल्ड क्वालिटी और फिनिशिंग की बात करें तो ये बहुत ही प्रीमियम क्वालिटी का फ़ोन है। जो कैमरा मॉड्यूल है वो थोड़ा सा बाहर की तरफ है और अगर आप फिनिशिंग ध्यान से देखें तो बहुत ही अच्छा है। काले रंग का है, मैट फिनिशिंग के साथ में आता है और ये बहुत ही छोटा है और बहुत ही अच्छी तरीके से हाथों में फिट भी हो जाता है। ये जो सर्कुलर बटन देख रहे हैं ये फिंगरप्रिंट सेंसर का भी काम करता है।
Volume rocker left hand side पर है और आपको साथ में ये स्पेशल बटन भी मिलता है जिसे कहते हैं रिंग स्विचर। इसका इस्तेमाल करके आप जो फ़ोन है उसे साइलेंट मोड में डाल सकते हैं। और ऊपर की तरफ कुछ नहीं है। और राइट हैंड साइड पर है पावर बटन, साथ में है सिम ट्रे, पीछे साइड पर है कैमरा, साथ में LED flash है और सेकेंडरी माइक्रोफोन है। नीचे की तरफ आपको मिलता है स्पीकर आउट, माइक्रोफोन और लाइटनिंग पोर्ट। सिम ट्रे को मैंने इजेक्ट कर दिया है। देख सकते हैं कि iPhone 7 एक ही सिम स्लॉट सपोर्ट करता है और वो भी नैनो सिम स्लॉट, तो उसे मैंने डाल दिया है। ये वॉइस ओवर LTE support करता है। ये 4.7 इंच का रेटिना स्क्रीन है और ये आता है 1334 by 750 pixels resolution. Screen quality की अगर बात करें तो वाकई में बहुत ही बढ़िया है। मुझे एक अपडेट मिला था और मैंने इस iPhone 7 को अपडेट कर दिया है, तो अब ये रन कर रहा है iOS 11.0.3। Apple के जितने भी डिवाइसेस होते हैं वो एकदम अलग होते हैं, एंड्रॉयड से तो काफ़ी अलग होते हैं और ये iOS platform का इस्तेमाल करते हैं, मतलब कि iOS operating system का इस्तेमाल करते हैं जो कि एंड्रॉयड से बहुत ही अलग है। इंटरफेस बहुत ही बढ़िया है और बहुत ही स्मूथ है। ये है सेटिंग्स का ऑप्शंस और आप देख सकते हैं कि ये काफ़ी हद तक एंड्रॉयड की तरह ही है। अगर आपने एंड्रॉयड स्मार्टफोन इस्तेमाल किया है और आप पहली बार Apple के डिवाइस का इस्तेमाल कर रहे हैं तो आपको थोड़ा बहुत समय लगेगा सीखने के लिए, क्योंकि इसमें जो नेविगेशन सिस्टम है वो थोड़ा सा अलग है। आईफोन्स की एक खास बात है सीरी वॉइस रिकग्निशन सॉफ्टवेयर। मैंने सीरी को पूछा कि how is the weather today और मुझे ये इन्फॉर्मेशन मिल गया है, तो ये भी काफ़ी इम्प्रेसिव है। ज़्यादा करके Apple हार्डवेयर के बारे में डिटेल्ड इन्फॉर्मेशन नहीं देता है, लेकिन मैंने AnTuTu benchmark का एप्लीकेशन इंस्टॉल किया था और उसमें ये सारी इन्फॉर्मेशन मुझे दिख गए हैं। देख सकते हैं कि ये Apple A10 processor का इस्तेमाल कर रहा है और Apple A10 का GPU भी है। इसमें है 2 GB RAM और हैंडसेट का डायमेंशन भी दिया हुआ है और वेट भी दिया हुआ है। काफ़ी लाइट वेट है, 138 ग्राम्स। डिस्प्ले के बारे में भी इंफॉर्मेशन दिया गया है और वो काफ़ी एक्यूरेट है। और कैमरा का इंफॉर्मेशन भी दिया हुआ है, 12 मेगापिक्सल का रियर कैमरा है और 7 मेगापिक्सल का फ्रंट कैमरा है। ये क्वाड कोर पावर्ड है, यहाँ पर क्लियरली मेंशन किया हुआ है। और अगर सेंसर्स की बात करें तो इसमें वो सारे सेंसर्स हैं जो एक प्रीमियम स्मार्टफोन में होने चाहिए, मतलब कि नॉर्मल सेंसर्स के अलावा जायरो और मैग्नेटिक सेंसर भी है। सेटिंग्स में कैमरा के भी ऑप्शन है जहां पर आप कैमरा का जो सेटिंग्स है वो सेटअप कर सकते हैं। और ये है कैमरा का इंटरफेस। HDR और लाइव फोटो का भी ऑप्शन है और यहाँ पर आपको और भी ऑप्शंस मिलते हैं, photo, square, panorama, video, slow motion, time lapse.
ये है मेरा सेल्फी शॉट जो मैंने 7 मेगापिक्सल के फ्रंट कैमरे से खींचा हुआ है और ये है लॉन्ग शॉट जो मैंने रियर कैमरे से खींचा हुआ है। 12 मेगापिक्सल का रियर कैमरा है। camera quality की अगर बात करें तो वो अबाव एवरेज है। इस हैंडसेट में ऑप्टिकल इमेज स्टेबलाइजेशन भी है जो वीडियोस रिकॉर्डिंग के दौरान बहुत ही काम में आता है। ये है कुछ शॉट्स जो मैंने इसी हैंडसेट से खींचा हुआ है, iPhone 7 से। जितने भी हैंडसेट्स का मैं रिव्यू करता हूँ मैं ये सेम शॉट्स खींचता हूँ क्योंकि कंपैरिजन में बहुत ही आसानी हो जाती है। iPhone 7 4K videos भी रिकॉर्ड कर सकता है। ये है नाइट शॉट।
वीडियो मैं 4K resolution में रिकॉर्ड कर रहा हूँ।
ये 4K recording है जो मैंने इसी हैंडसेट से रिकॉर्ड किया हुआ है। इसकी जो माइक की क्वालिटी है वो बहुत ही अच्छी है और ये जो 4K recording हो रहा है उसकी क्वालिटी भी बहुत ही बढ़िया है। फोकसिंग भी ये बहुत अच्छी तरीके से कर रहा है और अगर आप वीडियो रिकॉर्ड करते हैं स्मार्टफोन का इस्तेमाल करके तो उसके लिए आईफोन बहुत ही अच्छा ऑप्शन है। वीडियो रिकॉर्डिंग के दौरान स्टेबिलिटी ठीक ठाक है। स्लो मोशन के लिए भी ये iPhone 7 बहुत ही बढ़िया है। 1080p at 120 fps पे कर सकता है और slow motion 720p at 240 fps पे भी कर सकता है। AnTuTu score काफ़ी इंप्रेसिव था, 1,41,000 के आसपास। गौर करने वाली बात यह है कि Apple अलग ही ऑपरेटिंग सिस्टम का इस्तेमाल कर रहा है। ये जो Asphalt 8 game देख रहे हैं इसमें ऑप्शंस भी अलग है और ये जो गेम है मैंने Apple स्टोर से डाउनलोड किया हुआ है। क्योंकि हार्डवेयर अलग है, ऑपरेटिंग सिस्टम अलग है, इस गेम को भी Apple फ़ोन्स के लिए ऑप्टिमाइज़ किया गया है। यही गेम को अगर आप एंड्रॉयड स्मार्टफोन पे खेलेंगे तो आपको बहुत सारे डिटेल्स मिलते हैं, लेकिन इस iPhone 7 पर देख सकते हैं कि कुछ डिटेल्स मिसिंग है। वैसे गेम तो बहुत ही स्मूथली प्ले कर रहा है और कोई भी इशू नहीं है। गाड़ी का कंट्रोल भी काफ़ी अच्छा है। जैसा कि मैंने पहले कहा, Apple हार्डवेयर के बारे में ज़्यादा डिटेल्स नहीं देता है। मुझे पता नहीं कि ये हैंडसेट में कितना mAh का बैटरी है, लेकिन इस बैटरी को चार्ज करने के लिए मुझे लगे तकरीबन 2 घंटे 30 मिनट 20% से 100% तक, और फुल चार्ज पर आपको मिल सकते हैं तकरीबन 1 से 1.5 दिन का battery life. इसकी साउंड क्वालिटी काफ़ी अच्छी है, नेटवर्क्स का मुझे कोई भी इशू नहीं आया। और अगर हीटअप की बात करें तो जी हाँ, Apple फ़ोन्स भी हीटअप होते हैं, लेकिन वो कंट्रोल में है, ज़्यादा हीटअप नहीं होता है। फिंगरप्रिंट सेंसर जो आगे की तरफ है वो बहुत ही फास्ट और एक्यूरेट है और अलग ही किस्म का वाइब्रेशन देता है। Apple फ़ोन्स का एक अलग ही क्रेज़ है और ज़्यादा करके जितने भी लोग ये Apple फ़ोन्स का इस्तेमाल करते हैं वो आगे चल के भी Apple फ़ोन्स ही ख़रीदते हैं। वैसे Apple फ़ोन्स में जो एक्सपीरियंस मिलता है वैसा एक्सपीरियंस या उससे बेहतर आपको एंड्रॉयड फ़ोन्स में भी मिल सकता है।
तो ये iPhone 7 अच्छा ऑप्शन है, लेकिन बेहतर होगा कि अगर आप iPhone 7 Plus का इस्तेमाल करें क्योंकि उसमें डुअल कैमराज आते हैं। और अगर आप iPhone 8 खरीदने का सोच रहे हैं तो बेहतर होगा कि आप iPhone 8 Plus खरीदें। महंगा भी थोड़ा पड़ेगा, लेकिन जो डुअल कैमराज है उसकी क्वालिटी बहुत ही बढ़िया है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।